नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। दिल्ली विधानसभा चुनाव का दंगल शुरू हो चुका है, जहां 8 फरवरी को वोट डाले जाएंगे, लेकिन उससे पहले ही ये दंगल अपनी चरम सीमा पर पहुंच चुका है। तमाम पार्टियां अपनी तरफ से जोर शोर से प्रचार कर रही हैं और अपना दम पूरी तरह से लगाते हुए दिखाई दे रही हैं। जहां आम आदमी पार्टी ने इस बार कुछ और ही अलग करके दिखाया, जैसे कि गारंटी कार्ड उन्होंने निकाला है और कई वादे किए हैं, रिपोर्ट कार्ड वो लेकर आए हैं जो हर गली गली हर घर घर पहुंचा रहे हैं। उन्होंने 5 साल में कितना काम किया अपने रिपोर्ट कार्ड में जिक्र किया है, जिसको लेकर जनता को लुभाने का काम आम आदमी पार्टी अब इन दोनों पार्टियों से बेहतर जान चुकी है और कर भी रही है। वहीं आपको बात करें कि इस बार विधानसभा चुनाव को लेकर आम आदमी पार्टी, कांग्रेस पार्टी और भारतीय जनता पार्टी, ये तीनों पार्टियों ने अपने स्टार प्रचारक लिस्ट निकाली होगी, लेकिन अभी जो स्टार प्रचारक लिस्ट सामने आई है वो कांग्रेस की है और कांग्रेस की, अ, लिस्ट बुधवार को जारी की गई थी, जिसमें तमाम लोग शामिल किए गए हैं। वो लोग भी जो पहले कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी का साथ छोड़कर कांग्रेस में आए हैं, उन लोगों को भी स्टार प्रचारक लिस्ट में शामिल किया गया है। अ, अपने ही कुछ ऐसे नेता हैं जो कहीं ना कहीं खफा हो गए थे, उन्हें भी स्टार प्रचारक लिस्ट में शामिल किया गया है। एक तरह से कांग्रेस भी लग चुकी है कि हम भी कम नहीं है, हम भी जोर आजमाइश करेंगे हर तरह से, जिस तरीके से आम आदमी पार्टी कर रही है। हम दिल्ली में कमज़ोर पड़ने वाले नहीं हैं, हम कम से कम भारतीय जनता पार्टी से तो आगे निकले, बीजेपी से तो आगे निकले और आम आदमी पार्टी को बराबर की टक्कर दे। इसलिए सोनिया गांधी ने भी ये फैसला किया था कि इस बार के विधानसभा चुनाव में वो सभी लोग चुनाव लड़ेंगे जिन्होंने लोकसभा चुनाव, अ, के दौरान चुनाव किया था, जो चुनाव में खड़े हुए थे, उन सभी लोगों को सोनिया गांधी ने कहा है कि वो इस बार भी विधानसभा चुनाव में, अ, चुनाव लड़ते हुए नजर आएंगे। अब ऐसे में कांग्रेस ने स्टार प्रचारक लिस्ट जारी की है। अब उसमें सबसे बड़ा नाम जो हमें दिखाई दे रहा है वो है नवजोत सिंह सिद्धू का, जो कहीं ना कहीं कांग्रेस से खफा थे, नाराज थे और इतने वक्त से वो अपनी चुप्पी साधे हुए थे। कहीं ना कहीं कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया था, उनकी पत्नी ने, नवजोत सिंह कौर ने भी इस्तीफा दे दिया था और कहीं ना कहीं ये भी अनुमान लगाया जा रहा था कि क्या नवजोत सिंह सिद्धू अपनी दूसरी पार्टी बनाने जा रहे हैं या दूसरी पार्टी में शामिल होने जा रहे हैं या अपनी ही कोई पार्टी बनाते हुए दिखाई देंगे, क्योंकि कांग्रेस पर उनको भरोसा अब रहा नहीं था और कहीं ना कहीं कांग्रेस भी नवजोत सिंह सिद्धू का जिक्र करती हुई नजर हमें नहीं आ रही थी। करतारपुर कॉरिडोर का उद्घाटन जब हुआ था तब नवजोत सिंह सिद्धू को एक हीरो के रूप में देखा गया था और उस वक्त बहुत बोलबाला था नवजोत सिंह सिद्धू का, लेकिन उस वक्त भी कांग्रेस चुप रही थी। नवजोत सिंह सिद्धू को लेकर कोई बड़ा फैसला करती हुई नजर नहीं आई थी कांग्रेस, लेकिन अब कहीं ना कहीं कांग्रेस नवजोत सिंह सिद्धू पर दोबारा अपना भरोसा जताती हुई नजर आ रही है और इस लिस्ट में नवजोत सिंह सिद्धू का भी नाम शामिल किया है और इस बार के विधानसभा चुनाव में भी नवजोत सिंह सिद्धू खूब जोर शोर से प्रचार करने वाले हैं। अब ऐसे में आपको बता दें कि जहां नवजोत सिंह सिद्धू हैं वहीं तमाम और लोग भी शामिल हैं। इसमें ज्योतिरादित्य सिंधिया, सिंधिया का भी नाम है, इसमें भारतीय जनता पार्टी से का दामन छोड़कर जो कांग्रेस का दामन थाम चुके हैं शत्रुघ्न सिन्हा, उनका भी नाम है। इसमें तमाम लोग ऐसे शामिल हैं जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी का दामन छोड़ दिया था। उसमें से एक नाम आपको बता दिया है शत्रुघ्न सिन्हा। उसके अलावा पंजाब के अमरिंदर सिंह भी मौजूद हैं, कमलनाथ भी मौजूद हैं और भूपेंद्र हुड्डा भी मौजूद। तमाम लोग जितने भी हैं कांग्रेस पार्टी में उन सबको स्टार प्रचार के लिए उतारा गया है। इसमें मनमोहन सिंह का भी नाम है, प्रियंका गांधी वाड्रा की भी का भी नाम शामिल किया गया है। इसमें तमाम लोग हिस्सा लेंगे और प्रचार करते हुए नजर आएंगे दिल्ली में। लेकिन जो सबसे चौंकाने वाली बात थी वो थी सिर्फ सिद्धू की, क्योंकि सिद्धू कहीं ना कहीं खफा इसलिए भी चल रहे थे कि कांग्रेस उन्हें पूछती हुई नजर नहीं आई थी। उस वक्त जब सिद्धू को कांग्रेस का साथ चाहिए था उस वक्त कांग्रेस कहीं ना कहीं उनसे अलग दूरियां बनाकर बैठी हुई थी। लेकिन अब कांग्रेस ने साबित कर दिया है कि नवजोत सिंह सिद्धू दोबारा भरोसा करने लायक हैं और इस तरीके से नवजोत सिंह सिद्धू को एक और खुशी मिली है कांग्रेस पार्टी के जरिए। अब देखना होगा ये दमखम कितना दिखा पाते हैं और कितना दिल्ली विधानसभा चुनाव में इनका बोलबाला दिखाई देता है। आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं और देखते रहें SPN9news।